So well the next question we have is troposphere is very significant atmospheric layer that determines weather processes. How? ठीक है ना, जो हमारी troposphere है ये खुद ही बताता है कि एक, अ, जो है, अ, इम्पॉर्टेंट atmospheric layer है जो डिटरमाइन करता है weather processes. वहीं से इसने हमें हिंट दे दिया है कि ये weather processes डिटरमाइन करता है, दैट्स वाई जो है, अ, ये इम्पॉर्टेंट है। अब हमें बता रहा है हाउ, ठीक है ना, हमें बताना है कैसे। तो चलिए अगेन ये ज्योग्राफी का क्वेश्चन है एंड इसके अंदर जो है हम जो है इंश्योर करेंगे कि हम कोई इसके अंदर डायग्राम जो है ड्रा कर पाए। ठीक है, चूँकि 250 वर्ड्स पे हमें लिखना है, अ, तो जो है हम इसमें डायग्राम डालेंगे, बाकी चीज़ें करेंगे, तो इससे हमारे जो है मार्क्स जो हैं 7-8 मार्क, मार्क्स तक हमें फैच हो सकते हैं। ठीक है, तो troposphere जो है हमारी बेसिकली हम जो इंट्रोडक्शन लिखेंगे, हमारी इंट्रोडक्शन क्या होगी कि troposphere हमारी लोवेस्ट लेयर है, अ, ठीक है ना, लोवेस्ट लेयर है किसकी, हमारे atmosphere की। इसकी जो थिकनेस है, ठीक है ना, आ, वो अराउंड 8 किलोमीटर आपको पोल पे देखने को मिलेगी, ठीक है ना, और 13 किलोमीटर जो है ये हाई होती है एट इक्वेटोरियल रीजन्स, ठीक है ना। एक तो ये चीज़ हम जो है यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं इसकी, ठीक है। मोस्ट ऑफ द जो आप देखेंगे कि जो मास है, आ, मास है एयर का या atmosphere का अबाउट, आ, 75 टू 80%, मतलब कि मास के लिहाज से 75 टू 80% जो है वो आपका कंटेन होता है troposphere के अंदर, troposphere के अंदर। तो अनदर इम्पॉर्टेंट जो है फैक्ट है, एक तो हमने इसकी थिकनेस का फैक्ट मेंशन किया, दूसरा इसकी हमने जो है मास का फैक्ट यहाँ पे मेंशन किया, ठीक है ना। और इसके बाद चूंकि हमें किसके कंटेक्स्ट में लिखना है, weather के कंटेक्स्ट में लिखना है, ये तो हमने जो है इसका स्ट्रक्चर यहाँ पे शो किया, तो weather के कंटेक्स्ट में लिखना है तो हम इसको जो है यहाँ पे जो है एक लाइन लिखी हमने, ये वाली यहाँ तक हमने की, उसके बाद यहाँ से थोड़ा सा पैराग्राफ देंगे जिसमें जो है हम लिखेंगे कि जो, अ, मोस्ट टाइप्स ऑफ जो हमारे clouds हैं, most types of, uh, clouds are found in troposphere and almost clouds and almost all weather occurs within this layer, all weather occurs within this layer, within this layer. So this shall be our second line here, ठीक है। इतना करने के बाद हम जो है नेक्स्ट चीज़ जो यहाँ पे मेंशन करेंगे वो यहाँ पे हम अपनी, अ, यहाँ पे troposphere की जो है, अ, यहाँ पे जो है एक डायग्राम बनाएंगे, ठीक है। तो हमारी डायग्राम बिल्कुल जो है, अ, वो छोटी सी होगी एंड नॉट नेसेसरी कि हम जो है यहाँ पे हमें फिगर्स वगैरह का जो है, आ, याद होना चाहिए, ठीक है ना।
तो ठीक है, देन इस तरह एंड ये वाली डायग्राम हम यहाँ पे बनाएंगे। ये वाला हमारा है ट्रोपोपाज, ये जो ऐसी ट्रोपोपाज, ये वाली जो लेयर है नीचे, ये वाली हमारी कौन सी है, troposphere. तो हम यहाँ पे इस troposphere की बात कर रहे हैं एंड ये जो है यहाँ पे हम जो है इस पे जो है टेम्परेचर इस वाले इसमें मेंशन करते हैं एंड यहाँ पे जो है हम एल्टीट्यूड जो है मेंशन करते हैं एल टी, ठीक है। आ, तो यहाँ पे ये वाली जो है जहाँ पे आप देखेंगे आ, जो हमारा फॉर एग्जांपल इसको एज्यूम कर लेता हूँ मैं, आ, दस दस का हम एज्यूम करेंगे। फॉर एग्जांपल ये दस है, ठीक है ना। अगर ये मैं इसको दस मानता हूँ तो तेरह चौदह किलोमीटर तक इसकी जो है एवरेज हाइट में मान लेता हूँ, तो जहाँ तक ये होगी फिर दस का जहाँ पे बीस, ठीक है ना। फिर हम जो हमारी स्ट्रेटो पास है लगभग इधर होती है जब पचास किलोमीटर इसकी हाइट पे होती है ये, ठीक है। तो इसके ऊपर जो हमारी सेकंड लेयर होती है, ठीक है ना, इसको हम कहते हैं स्ट्रेटो स्ट्रेटोस्फेयर, ठीक है। स्ट्रेटोस्फेयर ये हमारी लेयर है, ठीक है ना। अब आप देख रहे हैं कि जहाँ पे जैसे हम हाइट के साथ ऊपर ऊपर जा रहे हैं, बेसिकली हमारा जो टेम्परेचर है, ठीक है ना, फॉर एग्जांपल जहाँ पे अगर हमारा टेम्परेचर जो है आ, दस है, यहाँ पे हमारा टेम्परेचर बीस है, तो यहाँ पे हमारा क्या टेम्परेचर होगा, माइनस दस, माइनस बीस, ठीक है ना। इस तरह करते करते यहाँ पे जो है हमारा माइनस फिफ्टी तक टेम्परेचर होगा, ठीक है। तो आप देखते हैं कि अराउंड जो है ट्वेंटी फिफ्टीन या फोर्टीन डिग्री के अराउंड यहाँ पे टेम्परेचर था। जैसे हम हाइट के साथ ऊपर ऊपर गए तो टेम्परेचर जो है टेम्परेचर डाउन होता गया, ठीक है ना। एंड देन हमारी स्ट्रेट्स स्ट्रेटोस्फीयर जो होती है इसके अंदर टेम्परेचर रिवर्स होता है। हाइट के साथ जो है हमारा टेम्परेचर भी ऊपर स्ट्रेटोस्फीयर में जब जाते हैं तो बढ़ता जाता है। फिर उसके ऊपर जब हम मीजोस्फीयर के अंदर जाते हैं, ये हमारी मीजोस्फीयर है, ठीक है ना, ये अप टू एक्सटेंड होती है अप टू 85 किलोमीटर या 80 किलोमीटर तक, ठीक है ना। तो जहाँ पे दो ग्राफ जो है परफेक्ट नहीं है, नॉट टू स्केल आप इसको लिख देंगे, not to scale, not to scale. तो वहाँ पे एग्जामिनर को वैसे भी पता है कि आपने रफ डायग्राम बनाई है तो स्केल पे तो नहीं है। इसको हम क्या बोलते हैं, इस वाली जो होता है बीच में इसको हम कहते हैं मीजोपास, जो सेपरेट करता है इनको, ठीक है। सॉरी इसको कहते हैं स्ट्रेटोपाज एंड मीजोपाज यहाँ पे होगा। एंड ऊपर जो हमारी यहाँ पे लेयर है ये होगी हमारी थर्मोस्फीयर, ठीक है ना। ये एक्सटेंड करती है अप टू 400 किलोमीटर, ठीक है ना। तो ये इस तरह से ये वाली डायग्राम हम जो है यहाँ पे बता देंगे, बना देंगे, ठीक है ना, इसको लेकर, ठीक है। अब जो इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है हमें यहाँ पे मेंशन एक्चुअल में करना था, सिग्निफिकेंस, सिग्निफिकेंट Troposphere is very significant atmospheric layer that determines weather process how. हमें पूछ रहा है कि ये कैसे सिग्निफिकेंट लेयर है, ठीक है ना। तो हम कैसे लिखेंगे weather, तो यही पहले हम जो है significance of troposphere in determining weather process, in determining weather, weather process, weather process को डिटरमाइन करने में इसका क्या सिग्निफिकेंस रहता है, इस तरह करेंगे, इसको हाईलाइटेड कर देंगे। पहली चीज़ जो है वो है इसके अंदर presence of, presence of water vapours, water vapours, water vapours and clouds, ठीक है ना। आप देखेंगे जो, अ, अ, 75 टू 80% जो क्ला-, जो यहाँ पे वेपर्स होते हैं वो इसी लेयर के अंदर पाए जाते हैं। 75 टू 80% तक के लगभग जो वेपर्स हैं, ठीक है ना, वाटर वेपर्स, अ, जो हैं, अ, बाई मास वो इसी लेयर के अंदर पाए जाते हैं, ठीक है ना। जैसे ये जो है, अ, ऊपर, अ, जो है, अ, मूव करते हैं या ऊपर कूल होते हैं तो ये क्लाउड की फॉर्म लेते हैं, फिर देन प्रेसिपिटेट करते हैं। तो वाटर वेपर्स जो है यहाँ पे की रोल प्ले कर रहे हैं, ठीक है ना। तो एक तो वाटर वेपर्स का हम मेंशन करेंगे कि किस तरह से जो है हाइड्रोलॉजिकल साइकिल के अंदर ये पार्ट ले रहे हैं, क्लाउड फॉर्मेशन कर रहे हैं या प्रेसिपिटेशन जो है इनकी वजह से हो रही है। एक तो ये चीज़ हम यहाँ पे मेंशन करेंगे, प्रेसिपिटेशन वाला इसकी वजह से, क्लाउड इसकी वजह से, फॉर्मेशन इसकी वजह से होती है, ठीक है ना। और बाकी जो स्टॉर्म्स और जो इवेंट्स होते हैं, weather इवेंट्स, वो जो है मेजरली उसके लिए जो है वाटर वेपर्स, क्योंकि इनका मास हैवी है तो ये रिस्पॉन्सिबल रहते हैं, ठीक है ना। और जो, जो आप चीज़ देखेंगे वो है vertical mixing. Vertical mixing का क्या मतलब है, यहाँ पे जो स्टेबिलिटी एंड अनस्टेबिलिटी कंडीशंस होती हैं, ठीक है ना। तो वो क्या होता है बेसिकली, जब नीचे से ज़मीन हीट होगी, जहाँ पे जो अर्थ है ये हीट होगी, तो जहाँ पे जो एयर होती है ये ऊपर की तरफ मूव करती है, ठीक है ना। इस तरह से ऊपर अगर कहीं पे जो है एयर कूल हो रही है तो इसकी मतलब इसकी डेंसिटी जो हाई हो रही है ये नीचे को डिसेंड करती है, ठीक है ना। तो vertical mixing इससे होता है हमारा टेम्परेचर का, ठीक है ना, टेम्परेचर का, वाटर वेपर्स का, या दूसरे हमारे जो एयर्स हैं, ठीक है ना। इससे हमारी जो ये वाली लेयर है ये होमोजेनस बनती है, ठीक है ना। होमोजेनस, होमोजेनस का मतलब है वेरियस गैसेस आपस में मिक्स, मिक्स रहती है, ठीक है ना। होमोजेनस आता है इसके अंदर और मिक्सिंग होती है, ठीक है ना। आ, थर्ड चीज जो आप देखेंगे जहाँ पे जो है, आ, compression एंड expansion आपको एयर की देखने को मिलेगी, compression एंड expansion. तो मैंने कहा कि जब, अ, एयर वार्म होती है वो जो है एक्सपेंड करती है, जब कोल्ड होती है, ठीक है ना, तो क्या करती है एयर, अ, फिर, अ, अ, कंप्रेस करती है, ठीक है ना, compression होता है एयर के अंदर। तो ये जो होती है हमारे जो है, ये रिस्पॉन्सिबल रहते हैं एयर की मूवमेंट के लिए, ठीक है ना, विंड मूवमेंट्स के लिए ये वाली जो है इसका Compression expansion जो है एयर का रिस्पॉन्सिबल रहता है। तो विंड के लिए, ठीक है ना, या फिर हमारी ओरोग्राफिक जो होती है या कन्वेक्शनल, कन्वेक्शनल जो प्रेसिपिटेशन होती है, ठीक है ना, वो इसकी वजह से होती है, ठीक है ना। फर्दर जो है principles of heat transfer, principles of heat transfer, transfer it's not like कि हम वही चीज़ें जो है ऊपर बोल दिए हमने रिपीट कर रहे हैं, ठीक है ना, आ, हम जो है इनको डिफरेंट डिफरेंट तरह के से सेपरेट तरीके से लिख रहे हैं, ठीक है ना। जो प्रिंसिपल ऑफ Heat Transfer है ये जो है जहाँ पे जो है हमें एडाबैटिक जो है मूवमेंट्स एयर की देखने को मिलती हैं, ठीक है ना, एडविक्शंस देखने को जहाँ पे मिलती है, ठीक, हॉरिजॉन्टली जो है हीट ट्रांसपोर्ट होती है या वर्टिकली हीट ट्रांसपोर्ट होती है, ठीक है ना। तो फर्दर आप देखेंगे जो एनर्जी होती है इसके अंदर, इस लेयर के अंदर बहुत ज़्यादा हाई होती है troposphere के अंदर, ठीक है ना। आ, फिर नेक्स्ट चीज़ जो है एडाबैटिक, एडाबैटिक लैप्स रेट का आप जो है यहाँ पे भी मेंशन कर सकते हैं लैप्स रेट, ठीक। जैसे हम ऊपर जाते हैं तो हमारी जो एयर है वो कूल होती जाती है, ठीक है ना। जैसे हम ऊपर जाएंगे तो एयर का पैकेट ऊपर जब मूव करता है तो वो कूल हो जाता है, ठंडा होता है, ठीक है ना। सेवन्थ पॉइंट जो है आप अगेन जो है यहाँ पे क्लाउड फॉर्मेशन का एक्सप्लिसिटली मेंशन कर सकते हैं कि किस तरह ये जो है इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे प्ले करता है, ठीक है ना। So will check did we left anything. हाँ, जब एडाबैटिक का आप करें तो आप अगर ज़्यादा स्पेसिफिक तरह से लिखेंगे कि 6.5 डिग्री सेल्सियस जो है पर किलोमीटर, अगर फॉर एग्जांपल हमारे पास एक एयर का पैकेट है जो ऊपर जाएगा तो इधर अगर 10 डिग्री पे है तो ऊपर जब जाएगा तो ये रह जाएगा 3.5 डिग्री, ठीक है ना। एक किलोमीटर ऊपर ट्रेवल करेगा तो वहाँ पे इसका टेम्परेचर होगा 3.5 डिग्री, ठीक है। दिस इज व्हाट कि इस एडाबैटिक रेट से जो है ये ऊपर जो है मूव करता है एंड फिर यही जो है रिस्पॉन्सिबल रहती है किसके लिए, कंडेंसेशन और प्रेसिपिटेशन के लिए, ठीक है। एंड नाउ इतना के बाद हम जो है यहाँ पे कंक्लूड करेंगे इस वाले क्वेश्चन में जो है हमारा जो कंक्लूजन होगा, ठीक है ना। जब ऐसा क्वेश्चन होता है तो मेक श्योर इसके आप अंदर जो है आप ज़्यादा डायग्राम बनाएं या कोई स्टैट्स दे रहे हैं तो उसको जो है एक्सप्लिसिटली मेंशन करें जहाँ पे, ठीक है, या फिर कन्वेक्शनल रेनफॉल का या कन्वेक्शनल प्रेसिपिटेशन का आप बता रहे हैं, या स्टेबिलिटी या अनस्टेबिलिटी जो दिखा रहे हैं, तो उसके लिए आप डायग्राम बना सकते हैं, क्लाउड की डायग्राम बना सकते हैं, थोड़ा बहुत कि इसने क्वेश्चन के अंदर कोई चीज़ ऐड की है। तो troposphere thus is an important layer in the earth's atmosphere, ठीक है ना, earth's atmosphere as it is the layer that we live in and the layer that gives us weather, ठीक है ना। तो सभी weather प्रोसेस इसी के अंदर होते हैं, तो दैट्स सेम थिंग जो है हमने यहाँ पे रिपीट कर दी। Will be meeting in next video, till then bye.